देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार अकलेस ने शिवपाल को तक्नी की रूप से बताया सपा का बिधायक शिवपाल बोले सपा में जाना मेरी भूल पाकिस्तान की जासूसी करने वालों को मिला दसलाग कमुआ अवजा सुप्रिम कोर्ट का केंदर सरकार को निर्देश तीन हफ़ते में पूरा करें भुकता है सरकार ने सिग्रेट छुडाने वाली दवा समेच 34 नई दवाओ को किया शामिल 26 दवाएं की बाहर नमस्कार मैं हूं मयूरी सिर्वास्ताव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी रुक करते हैं उत्रप्रदेश की खबरों की ओर सियम योगी आज अपने पिता तुलू गुरू ब्रमाली नवैदनात की आठवीश रद्धानजली साभा में शामिल होंगे जिसका योजन गोरकनात मंदिर के स्मृति हॉल में होगा वहीं इससे पहले सियम योगी गोरकनात के पहले हैल्थ एटियम का शुभारम करेंगे आपको बता दें कि शुरुआ चरण में पांच हैल्थ एटियम मशीने लगेंगी और आया की मुराद गंजती राहा रोड पर भू माफियाओं की खिलाव बाबा का बुल्डोजर गज़ा जिसके बाद से भू माफियाओं में हड़कम मच गया है आपको बता दें कि भू माफियाओं ने सड़क किनारे सरकारी खात के गड़ों पर कबज़ा कर रखा था वहीं इस दोरान तहसीलदार समेत राजस्वा टीम और भारी पुलिस बल मौजूद रहे अलिगर के गोंडा ब्लॉक में एक कारिकरम के दोरान मानवी वेशिक सिक्ष अधिकारी स्री संदीप सिंग को प्रदेश के परसदी प्रात्मिक विद्यालों में रिक्त पदों को भरने के संबन में ग्यापन दिया गया जिसमें 21 लाख प्राशिक्षों को अपना भविश सवारने का मौका मिल सके इस दोरान बेसिक सिक्ष्यामंत्री समेट काई साथ ही मौजूद रहे इसंब हम सब्सक्राइं है आगे फ़र आप क्या चाहते हूं सब्सक्राइब इस पिछल बढ़ती आए बढ़ जासल हो वह entit नहीं आई है जैसे पिछली बढ़ती निकिली 85207 तयार का समाई उन्हीं था और सरकार कहते हैं कि आपने यह बढ़ती निकाल दिया है। कॉंडा में आटियो विभाग ने अभियान चला कर स्वास विभाग की अन्फिट और बिना प्रदूसर की चल रही एंबूलेंस का चालान कर सीज करने की कवायत कर रही है। कानपूर में गैर मानता प्राप्ट मदर्सों की जाच के लिए टीम में गठीट की गए। टीम ने अब तक गैर मानता प्राप्ट 23 मदर्सों की जाच रिपोर्ट तयार कली है। आपको बताने की टीम में एडियम की निगरानी में बेशिक सुख्ष अधिकारी, जिला अल्प संख्या कल्याण अधिकारी और स्डियम टीम शामिल है। वहीं 25 अक्टूबर तक डियम की माध्यम से गैर मानता प्राप्ट मदर्सों की रिपोर्ट शासन को भेजी जाएगे। अमेठी बीबी आईपी रेलवे स्टेशन का बुरा हाल हो रखा है। तो जे भग्त लोग हैं वह तुरंट के देखो इस्टेशन की यह दसा है कि आप इस्टेशन में रात में थोड़ी सी बारिस होने पर जहरने का इसास हो रहा था लग रहा था जिए सिमला उमला में है। गोंडा में मुसलाधार बारिस और बैराज से छोड़े जा रहे पानिस एक बार फिर से सर्यू और घागरा नदी उफान पर है। जिसके चलते बार प्रभावित शेत्रों में लोगों की मुसीवत फिर से बढ़ गई है। वहीं बदलते मौसम से किसानों की सूख रही फसल का सबसे जादा फाइदा हो रहा है। साथ ही लोगों के भी सड़ गर्मी से भी रहत मिल रही है। हर्दोई के हरपाल पूर्थाना शेत्र के कटरा बिलहौर हाईवे के पास हाई टेंशन विदूत लाइन का तार अचानक तूट कर नीचे गिर गया जिसके चलते एक बाइग सवार की अचानक मौत हो गई और दूसरे बाइग सवार दंपत्ती खायल हो गया। मौके पर पहुची पूलिस ने घायलों को नजदी के अस्पताल में भरती कराया साथी मृतक के शब को पोस्माटम के लिए भेज दिया। हरदोई कोतवाली शेत्र कच्छोना के ग्राम बागहाट डाडा के पास गाउ में सित जंगल में एक दरजन गौवन्शों के अफशेस मिलने से शेत्र में संसनी खैल गई। सूचना पर पहुची पुलिस प्रशासने मौके पर पहुच कर मामले की जाच की जिसके बाद अग्यात गौ तसकरों के खिलाफ गौवन्श अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है साथी आरोपियों को जल्द पकड़ने के निर्देश दिये गए हैं। पहुची और सब्सक्राइब पहुचे और वहां पर लिगा गया तो कुछ दिया और के माम सब्सक्राइब को अग्यात गेमिद्धियों के विरुद्ध अभी पंजेकत किया गया हैं। जल्दी जल हमें पूरे गैंग को पुड़ेंगे सफल तरो इसका नावरन करेंगे और तरो डंडाते कर रहे हैं प्रताब गड़ में सदर बिधायक के उनके करीबी ने जम कर पिटाई की जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है बताये जा रहा है कि यह वीडियो एक बर्थडे पार्टी का है फिलाल अभी तक आरोपी के खिलाप मुकदमा दर्ज नहीं हुआ है फिलाल उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी कुछ पार पुष्पर आप देख रहे हैं